अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चिकन स्टू की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही लजीज लगती है। तो आप ज़रूर से बनाइएगा, शादी में ये ज़रूर से बनते हैं चिकन स्टू। तो आप देखिएगा इस रेसिपी को बिना स्किप किए। तो देखिए जो जो सामान मुझे चिकन स्टू के लिए चाहिए मैंने एक तरफ रख लिया है सारा, तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए चिकन स्टू बनाने के लिए इधर ले लिया है मैंने 800 ग्राम चिकन, जो मैंने अच्छी तरह से धोकर रख लिया एक बाउल के अंदर। आप अपने हिसाब से लीजिएगा चिकन। ये ले लिए मैंने दो टमाटर, ये गोल साइज़ में काट लिए। ये ले लिए मैंने प्याज, ये रफली चॉप कर लिए। ये अदरक और लहसुन का पेस्ट है और ये मैंने जूलियन कट कर ली है अदरक। और देखिए इधर ले लिए मैंने दही 200 ग्राम और ये ले लिया मैंने हरा धनिया। ये कुछ सूखे मसाले हैं, नमक, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च और ये ज़ीरा का पाउडर। और ये देखिए कुछ स्पेशल मसाला है। ले लिया मैंने राई, ये सूखा धनिया, ये सौंफ और ये जावित्री। इनका हम एक दरदरा सा बना लेंगे इनको। तो देखिए मैंने ले लिए कुछ खड़े मसाले, हरी इलायची, ये बड़ी इलायची, ये तेज़पात के पत्ते, ये दालचीनी का टुकड़ा, ये लौंग और ये काली मिर्च। चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए मैंने गैस के ऊपर रख दिया एक प्रेशर कुकर। आज मैं प्रेशर कुकर के अंदर बना रही हूँ, आप चाहे बड़े भगोने में भी बना सकते हैं इसे। तो देखिए हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे हम सरसों का ऑयल। ऑयल आप अपने हिसाब से रखिएगा, कम या ज़्यादा जैसे आप खाते हैं। तो देखिए ऑयल को कर लेंगे अच्छी तरह से गर्म। तो जैसे ही हमारा ऑयल देखिए अच्छी तरह से गर्म हो जाता है, हम इसके अंदर डालेंगे प्याज जो मैंने रफली चॉप करके रखी हुई थी। आप मसाले की क्वांटिटी आप अपने चिकन के हिसाब से रखिएगा, जितना चिकन आपका उसी हिसाब से आप मसाले भी रखिएगा। तो देखिए हम एक सॉफ्ट सा इन्हें प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे। हम इन्हें कोई ब्राउन नहीं करेंगे, बस सॉफ्ट सा ही कर लेंगे इन्हें। तो देखिए इसी में डाल देंगे हम कुछ खड़े मसाले जो मैं आपको दिखा रही थी। तो इन्हें भी अच्छी तरह से प्याज के साथ भून लेते हैं। तो ये देखिए दो मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेते हैं प्याज और गर्म मसाले को। तो इधर देखिए हमारी प्याज सॉफ्ट हो चुकी है। तो इसमें फिर हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से इसे चला दिया है फिर से। तो देखिए मैंने इसमें डाला है लहसुन अदरक का पेस्ट जो मैंने आपको पहले दिखाया था, और इसे भी डाल देंगे अच्छी तरह से इसमें। और इसमें ऐड करेंगे टमाटर जो मैंने गोल साइज़ में कट किए थे। और देखिए इसी में ऐड कर देंगे ये हम चिकन। चिकन को मैं आपको दिखा नहीं पाई थी डालते हुए, तो ये देखिए मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया चिकन। तो इसी में डाल देंगे हम आधी चम्मच हल्दी, थोड़ा सा कलर इसमें अच्छा आएगा। और इसी में डाल देंगे हम दही, अच्छी तरह से फेंट कर डालिएगा। और दही खट्टी ना हो आपकी, इस बात का ध्यान रखिएगा आप। तो देखिए इन्हें सभी को डालने के बाद हम अच्छी तरह से चलाएंगे इन्हें।
ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही लजीज लगता है हमारा चिकन स्टू। तो आप ज़रूर से रमज़ान चल रहे हैं, रमज़ान में आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो इन सभी को डालने के बाद अच्छी तरह से हल चलाकर हम लगा देंगे प्रेशर कुकर का ढक्कन और फिर लेते हैं हम इसमें दो सीटी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए इसमें दो सीटी लग चुकी हैं। तो कुछ इस तरीके का हो गया है चिकन स्टू, बिल्कुल बनकर तैयार है। देखिए बिल्कुल भुना भुना चिकन बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। ये देखिए ऑयल भी बिल्कुल साइड में आ चुका है। तो देखिए हम फिर से गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑन। हम इसे थोड़ा सा और भूनेंगे और देखिए हम फिर से इसे भून रहे हैं दो मिनट के लिए। तो देखिए इसमें भूनते में हम डालेंगे ये दो हरी मिर्च जो मैंने बीच में से कट करके डाली है और इसी में ऐड कर देंगे ये जूलियन कटी हुई अदरक। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ऊपर से ज़रूर डालिएगा आप अदरक। तो इसी में डाल देंगे बहुत सारा हरा धनिया। तो देखिए हमारा चिकन स्टू बनकर हो गया है यहाँ पर तैयार। तो आप इसे नान के साथ खाएं या चपाती के साथ खाएं, बहुत ही लाजवाब लगता है और बहुत ही झटपट से बनने वाली रेसिपी है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो देखिए बिल्कुल हमारा चिकन स्टू बनकर तैयार हो चुका है। तो मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने इधर कर लिया डिश आउट। तो देखिए कितना लाजवाब हमारा चिकन स्टू लग रहा है देखने में, और जितना ही देखने में अच्छा लग रहा है उससे ज़्यादा खाने में अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स मुझे आप अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी मेरी कैसी लगी। और वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।